ये बहुत ही सुन्दर मैगलिव ट्रेन ये मिगनिटिक लिविटेशन ट्रेन का मॉडल है इसको LG कोरिया ने डिजाइन करा है इसके अंदर रबराइस मैगनिट के ट्रैक्स है जैसे फ्रिज में चुम्बक लगता है रबर का बनावा उसी तरह से ये फ्लेक्सिबल है जब सम धुरवों को पास लाए जाता है तो एक दूसरी को रिपेल करते हैं और सम धुरव एक दूसरी को आकरशिक करते हैं ये है प्लास्टिक का ट्रैक जिसके अंदर ये मिगनिटिक की स्ट्रिप्स चो है वो एकदम फिट हो जाएंगी ये ध्यान रखिएगा कि सारी स्क्रिप्स के धुरूफ एक ही और हूँ तो ये तो हो गया आपका रेल का ट्रैक उसकी बात में ये एक छोटा सा सर्कृत है जिसके अंदर एक पंका है एक खिलोने का मोटर है एक स्विच है और एक तीन वोल्ट की बैटरी है स्विच को अन उन करने पर पंका जोरो से चलता है और ये एक चैसिस है ट्रैन की जिसमें सबसे पहले तो आप चुमबक की पट्टियां लगाए फिट करने इसमें अलग अलग तरह के खाचे बने है अब ये देखिए इस खाचे के अंदर जो स्विच है सर्किट का वो एक दम जाकर के बैट जाएगा ये बैटरी का पैकेट बैट गया और यहाँ पर मोटर फिट हो गया अगर हम स्विच को अन करेंगे तो पंका फरफर करके गुमेगा अब ट्रेन को जैसे ही हम ट्रैक के उपर रखते हैं सम्धुरों की वज़े से वो उपर को उच्छाल मारता है थोड़ा सा लिफ्ट मिलती है अगर थोड़ा सा उसको टिल्ट करेंगे तो आप देखिए ट्रेन जो है अपने आप धलान से ही आगे पीछे ढूमती है क्योंकि घर्षन बहुत करन है और जैसे ही पंखा ओन करते है वो आगे को हवा फेकता है और ट्रेन पीछे को तेज़े सकती है यही सिध्धान्त है किसी भी मिगनेटिक लिविटेशन ट्रेन का इसमें न्यूटन का सिध्धान्त पी एकडम साफ तोर पे समझ में आता है कि every action has a equal and opposite reaction हर एक रिया की प्रितिक्रिया होती है पंका आगे हवा फेकता है और उससे ट्रेन पीछे को जाती है क्योंकि घर्षन ट्रेन और ट्रेक के बीच में बहुत कम है इसलिए बहुत तेजी से जाती है आजकल दुनिया के बहुत से हिस्सों के अंदर magnetic levitation trains आ रही है जो बहुत तेज गती से चलते है और इसकी छोटी सी जलक बच्चे जोटी से खिलोने में देख सकते है